फुल पितारा में आज सुनते हैं एक नई कहानी जिसका शिर्षक है भगवान भी भजन करते हैं। नारत जी को तो आप सब जानते ही हैं। यह अधिकार नारत जी को ही था कि वे भगवान कृष्ण के अंतहपुर्तक चले जाते थे। उन्हें टोकने का साहस किसी में नहीं होता था। एक बार ऐसे ही भ्रमन करते हुए वे जब द्वारिका पहुँचे तो भगवान कृष्ण कहीं दिखाई नहीं दिये। नारत जी सीधे रुकमनी के पास पहुँचे और पूछा आज यजवान के दर्शन नहीं हो रहे हैं। कहा हैं वे। रुकमनी ने पूजा घर की और संकेत करते हुए कहा वहां बैठे जब कर रहे हैं। नारत को बड़ा आश्चरिय हुआ। वे पूजा घर में पहुँचे तो देखा भगवान कृष्ण सचमुच ध्यान लगाए बैठे हैं। नारत की आहट पाते ही उन्होंने आखें खोल दी और हस कर उनका स्वागत किया। नारत ने आश्चरिय से पूछा हे भगवान आप किसका ध्यान करते हैं। भगवान कृष्ण ने गंभीर होकर उतर दिया, नारद जो मेरा ध्यान करते हैं, मुझे भी उनका ध्यान करना पड़ता है, शिक्षा इस प्रसंग से हमें यह शिक्षा मिलती है, इस संकट काल में भी भगवान का ध्यान करते रहना चाहिए, क्योंकि भगवान ही हर संकट से ह हमारी रक्षा आवश्य करेंगे,